नमस्कार, मैं सिमरन और आप देख रहे हैं My Bharat News. शादी के डेढ़ महीने बाद ही दीया मिर्जा ने अपनी प्रेग्नेंसी की खबर सुनाकर सभी को चौंका दिया। इस खबर के बाद उन्हें सोशल मीडिया पर जमकर ट्रोल भी किया गया और लोगों ने खूब खरी-खोटी सुनाई। फिर दीया से रहा नहीं गया और उन्होंने जवाब देकर लोगों का मुंह बंद करा दिया। दीया ने लोगों की बोलती बंद करने के लिए कहा कि पहले तो ये समझना जरूरी है कि हम शादी इसलिए नहीं करते क्योंकि हमें बच्चे चाहिए होते हैं। हम शादी इसलिए करते हैं क्योंकि हम आपसी सहमति से ये तय करते हैं कि हमें साथ में जीवन बिताना है। जब हम लोग अपनी शादी प्लान कर रहे थे तब मैंने ये पाया कि मैं प्रेग्नेंट हूं, लेकिन marriage का प्लान हमारा पहले से था। शादी का मेरी प्रेग्नेंसी से कोई लेना देना नहीं है। वैसे आपको बता दें कि दीया ऐसी पहली actress नहीं है जो शादी से पहले प्रेग्नेंट हो गई। आपको बता दें कि महिमा चौधरी, श्रीदेवी, अमृता अरोड़ा, नीना गुप्ता, कोंकणा सेन शर्मा, सेलिना जेटली, सारिका सहित ऐसी अन्य actress हैं जो शादी से पहले ही प्रेग्नेंट हो गई थी। इनमें से कुछ को तो आनंद फानन में शादी करनी पड़ी थी। अमृता अरोड़ा ने अपने बॉयफ्रेंड शकील लड़क से अचानक शादी कर सभी को चौंका दिया था। कहा जाता है कि वे शादी से पहले ही प्रेग्नेंट हो गई थी। आपको बता दें कि उन्होंने अपनी सहेली के पति को अपना बनाया था। महिमा चौधरी के बारे में भी कहा जाता है कि वो शादी से पहले प्रेग्नेंट हो गई थी। उनकी शादी बॉबी मुखर्जी से हुई थी। नेहा धूपिया ने अंगद बेदी से आनंद फानन में शादी कर ली थी। अचानक शादी की खबरों के दो महीने बाद ही नेहा ने यह कहकर सबको सरप्राइज कर दिया था कि वे प्रेग्नेंट हैं। इसके बाद नेहा ने मेहर को जन्म दिया था। नीना गुप्ता वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर विनियन रिचर्ड के साथ अफेयर में भी थी, तभी वो प्रेग्नेंट हो गई थी। नीना की विनियन से शादी नहीं हुई थी, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपने बच्चे को जन्म देने की ठानी और फिर बेटी मसाबा को जन्म दिया। श्रीदेवी के बारे में कहा जाता है कि वो शादी से पहले प्रेग्नेंट हो गई थी, जिसके चलते उन्होंने पहले से शादीशुदा बोनी कपूर के साथ शादी की थी। बता दें कि श्रीदेवी की दो बेटियां हैं, जानवी और खुशी। सारिका और Kamal Haasan live in relation में थे। इसी दौरान सारिका प्रेग्नेंट हुई और उन्होंने बेटी श्रुति को जन्म दिया। इसके दो साल बाद सारिका और कमल हसन ने शादी कर ली थी। कोंकणा सेन शर्मा ने बॉयफ्रेंड रणवीर शौरी से अचानक शादी की थी। शादी के कुछ समय बाद ही दोनों ने घोषणा की थी कि वे जल्द ही माता-पिता बनने वाले हैं। कहा जाता है कि प्रेग्नेंसी की वजह से कोंकणा ने जल्द शादी की थी। सेलिना जेटली भी शादी से पहले प्रेग्नेंट हो गई थी। सेलिना ने पीटर हॉन्ग से शादी की थी और कुछ समय बाद ही वे जुड़वा बेटों की मां बनी थी। इसके बाद वे दोबारा प्रेग्नेंट हुई और फिर उन्होंने जुड़वा बच्चों को जन्म दिया। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहें My Bharat News.